दोस्तों आज की वीडियो में हम Angel One एप्लीकेशन में short selling क्या होती है और किस तरीके से उसे किया जाता है इसके बारे में एक ट्यूटोरियल देखने वाले हैं। बेसिकली दोस्तों नॉर्मल कंडीशन में हम क्या करते हैं कि लो प्राइस पे स्टॉक को बाय करते हैं और हाई प्राइस पे जैसे ही स्टॉक जाता है तो उसे सेल कर देते हैं। तो short selling में हमें क्या करना होता है, हाई प्राइस के ऊपर पहले ही स्टॉक को सेल करना होता है और जैसे ही वो लो प्राइस पे आएगा हमें उसे बाय करना होता है। तो बीच का जो डिफरेंस होता है वो हमारा प्रॉफिट होता है। बराबर उल्टा करना है आपको, बाय सेल नहीं करना है, सेल और बाय करना है। अब आप सोचोगे कि आपके पास स्टॉक नहीं है तो आप किस तरीके से इसे सेल कर सकते हो, तो आपका ब्रोकर आपको इंट्राडे में ये करने के लिए एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। ये सिर्फ आप इंट्राडे में कर सकते हैं या फिर फ्यूचर में या ऑप्शन में आप डिलीवरी लेके बैठ सकते हो एक्सपायरी तक। सो, किस तरीके से करना है ये देखते हैं, लेकिन उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और एक बात, short selling या फिर इंट्राडे ट्रेडिंग रिस्की होता है तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे एनालिसिस करने के बाद ही सारी प्रोसीजर करनी है या फिर ट्रेडिंग करनी है। तो सबसे पहले हम चलेंगे वॉच लिस्ट में। वॉच लिस्ट में मैंने एक स्टॉक जो है वो थोड़ा एनालाइज किया है कि इंडस टावर को मैं आज शॉर्ट करने वाला हूँ। यहाँ पे लगभग एक परसेंट डाउन चल रहा है स्टॉक, तो स्टॉक को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको सेल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही सेल के ऊपर क्लिक करोगे सबसे पहले आपको एक चीज़ करनी है, ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। उसके बाद इंट्राडे आपको सिलेक्शन करना है, क्योंकि डिलीवरी में आप पहले सेल नहीं कर सकते। आपके पास अगर स्टॉक ही नहीं है तो आप डिलीवरी में सेल नहीं कर सकते। तो इंट्राडे आपको सिलेक्ट करना है और इंट्राडे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो अवेलेबल मार्जिन मेरे पास कितना है और उस हिसाब से मैं कितनी क्वांटिटी शॉर्ट कर सकता हूँ। तो 25 क्वांटिटी मैं यहाँ पे शॉर्ट करने वाला हूँ। हालांकि एजुकेशनल वीडियो है तो ज़्यादा क्वांटिटी मैं यहाँ पे शॉर्ट नहीं करूँगा। और यहाँ पे आप लिमिट सेट कर सकते हो या मार्केट प्राइस के ऊपर भी सेलिंग कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड है, आपका एनालिसिस कैसा है, आप कौन से लेवल पे शॉर्ट करना चाहते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस जो भी है, जो भी आपका प्राइस एक्शन होगा उस हिसाब से आपको करना है। तो मैं मार्केट पे यहाँ पे करूँगा और उसके लिए मुझे पैसे देने होंगे सिर्फ आठ सौ पंचानवे रुपये, यानी कि सिर्फ आठ सौ पंचानवे रुपये में मैं पच्चीस क्वांटिटी यहाँ पे शॉर्ट करने वाला हूँ। तो सेल के ऊपर क्लिक करना है, कंफर्म कर देना है और आप देख सकते हैं ऑर्डर जो है हमारा एग्जीक्यूट हो गया है। और ओपन पोजीशन में हम यहाँ पे अभी देख रहे हैं कि शॉर्ट किए हैं हमने पच्चीस शेयर, वो भी इंट्राडे में लगभग ढाई रुपये का प्रॉफिट यहाँ पे अभी हमें तुरंत दिखाई दे रहा है। तो ये होता है Angel One में short selling करने का तरीका। अब मैंने आपको चार्ट नहीं दिखाया क्योंकि एनालिसिस मैंने किया था थोड़ा, तो आप चार्ट देख के ये सारी चीज़ें करें। और अगर आपको इसमें से एग्जिट करनी है तो पहले तो हमने सेल किया है, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, बाय करना पड़ेगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, जो भी आपकी पोजीशंस है वो पोजीशंस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे एग्जिट बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एग्जिट बटन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जितनी क्वांटिटी आपने शॉर्ट की है उतनी ही क्वांटिटी एंटर करनी है, उससे ज़्यादा क्वांटिटी एंटर आप नहीं कर सकते, उससे कम कर सकते हो लेकिन ज़्यादा नहीं करनी है। फिर एक बार आप लिमिट या फिर मार्केट, जो भी आपका हिसाब है उस हिसाब से आप लिमिट या मार्केट लगा सकते हो और उस प्राइस के ऊपर आपकी पोजीशन जो है, अगर आपको प्रॉफिट होता है तो प्रॉफिट में आप एग्जिट कर सकते हो, अगर आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो स्टॉप लॉस आप हिट करके एग्जिट कर सकते हो। सिंपली ये तरीका होता है आपको अगर short selling करनी है Angel One के अंदर। I hope आपको पूरा वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।